Hello everyone, welcome and welcome back to my channel stitch with meehu. So friends, आज मैं आपको इस वीडियो में आलिया स्टाइल कुर्ती की कटिंग एंड स्टिचिंग बताऊंगी, जो कि आजकल बहुत ट्रेंड में है। इस कुर्ती को बनाने के लिए आपको थ्री मीटर फैब्रिक लेना होगा, जो कि मेरे पास है रेयॉन कॉटन में। अगर आपकी हाइट कम है तो आप ये ढाई मीटर फैब्रिक में भी बना सकते हैं। उसके साथ लगाने के लिए मैंने ये गोल्डन कलर की लेस ली है। आप कोई सी भी कलर की डिज़ाइन की ले सकते हैं। मेरे इस पे गोल्डन प्रिंट है, इसलिए मैंने गोल्डन मैचिंग की ये लेस ली है। तो चलिए फैब्रिक को ओपन कर लेते हैं। तो देखिए, मैंने फैब्रिक को पूरी तरीके से ओपन कर लिया है और अब हमें ये जहाँ से फैब्रिक की लंबाई होती है वहाँ से इसको डबल फोल्ड कर लेना है, कुछ इस तरीके से। अब हमें इसकी विड्थ देख लेनी है कितनी है। तो इसकी विड्थ जो आ रही है ट्वेंटी वन इंच आ रही है, तो यहाँ से हमारा जो चेस्ट का साइज़ है आराम से निकल आएगा। अब हम इसको एक और फोल्ड कर देंगे। तो अभी ये हमारा डबल फोल्ड है, अब ये हमारा फोर फोल्ड हो गया। इसमें से निकालेंगे हम कुर्ती की चोली। चोली की लेंथ जो है मैं रख रही हूँ सिक्सटीन इंच, फिफ्टीन इंच लेंथ है और वन इंच मैंने मार्जिन के लिया, तो टोटल हो गया सिक्सटीन इंच। मार्क को कर देंगे हम इसके लिए हेल्प से सीधा। अब लगाएंगे हम शोल्डर, जो कि मैं रख रही हूँ सिक्स प्लस हाफ इंच। यहाँ से हम लगा लेंगे आर्महोल का मार्क, जो कि मैं लग रही हूँ सेवन इंच पर, और इसको कर देंगे सीधा। अब लगाएंगे हम चेस्ट की मार्किंग। आपका चेस्ट का जो भी साइज़ है उसको फोर में डिवाइड करिएगा और डिवाइड करने के बाद जो निकल कर आता है उसमें आपको हाफ इंच प्लस कर देना है। तो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ नाइन इंच पर। अब हमें लगा लेनी है कमर। तो हमारी कमर का भी साइज़ जो भी है आपका कमर का साइज़, उसमें आपको फोर में डिवाइड करना है और जो भी आपका निकल कर आता है उसमें आपको हाफ इंच प्लस करने के बाद वही मार्क लगा देना है। तो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ सेवन पॉइंट हाफ इंच पर और इस मार्क को कर देना है सीधा।
आर्मोल में दे देनी है हमें गोलाई। तो ये हमारा हो गया बैक आर्मोल। इसके बाद अब हमें हाफ़ इंच अंदर की तरफ़ लेते हुए फ्रंट आर्मोल भी लगा लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से। तो ये हमारा हो जाएगा फ्रंट आर्मोल। ये फ्रंट हो गया, ये बैक हो गया। अब हम मार्जिन जो भी आपका फैब्रिक का बच रहा है, मैं पूरा मार्जिन रख लूँगी साइड से चोली का। इसके बाद लगाना है हमें गले की मार्किंग। तो मैं गला जो है वो रख रही हूँ थ्री इंच चौड़ाई और लंबाई रख रही हूँ मैं थ्री इंच। अब हमें एक बॉक्स बना लेना है और वहाँ से हमें दे देना है राउंड शेप कुछ इस तरीके से। तो ये हो जाएगा गोल गले का शेप। अब हमें लगाना है फ्रंट नेक का मार्क,
जो मैं लगा रही हूँ सेवन इंच पर। अब इस मार्क को हम बी शेप में कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट नेक हो गया। अब चोली की हम कर लेंगे कटिंग। कटिंग करते टाइम आप इस बात का ध्यान रखें कि अभी आप फ्रंट आर्मोल और फ्रंट नेक की कटिंग ना करें। तो कटिंग हमारी हो चुकी है। अब हमें हाफ़ इंच नीचे की साइड से एक निशान लगाना है, हाफ़ इंच का, और उस निशान को हमें कुछ इस तरीके से गोलाई दे देनी है। और अब इसको हमें कर लेंगे कटिंग। अब इसके बाद हमें फ्रंट नेक, फ्रंट पार्ट और टॉप बैक पार्ट को अलग अलग कर लेना है। ये हमारा फ्रंट पार्ट है और ये हमारा बैक पार्ट है। तो फ्रंट पार्ट में अब हम जो फ्रंट आर्मोल थे उसकी कटिंग कर लेंगे और नेक की कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट आर्मोल और नेक की कटिंग कर ली है।
इसके बाद अब हमें नीचे से फाइव इंच का एक मार्क और लगाना है। देखिए कुछ इस तरीके से। और इस निशान को हमें यहाँ से मिला देना है कुछ इस तरीके से और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब हम इसे कर देंगे कट। कटिंग करने के बाद आपको फ्रंट पार्ट कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो ये हमारा टॉप पार्ट का फ्रंट पार्ट हो गया। अब हमें निकाल लेनी है स्लीव्स। उसके लिए मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा हुआ है और ये हमारा यहाँ से स्लीव्स का ब्रॉडनेस होगी। तो ब्रॉडनेस आपको कैसे निकालनी है, जो भी आपका चेस्ट का साइज़ है उसको आप फोर में डिवाइड करें और उसमें टू इंच प्लस करने के बाद आप स्लीव्स की ब्रॉडनेस निकाल सकते हैं। इसके बाद एक थ्री इंच का हम मार्क ऊपर के साइड लगाएंगे और एक थ्री इंच का मार्क हम नीचे के साइड लगाएंगे। नीचे वाले मार्क को हम स्केल की हेल्प से सीधा कर देंगे। तो अब हमारा जो ऊपर वाला मार्क है उस मार्क को हम इस मार्क से मिलाते हुए एक गोल शेप दे देंगे इस तरीके से। इसके बाद हमें स्लीव्स की लेंथ निकालनी है, जो कि मैं लगा रही हूँ सिक्सटीन इंच पर। यहाँ से हमें बॉटम की फिटिंग देनी है, जो मैं लिख लगा रही हूँ फाइव प्लस हाफ इंच पर, और वन इंच का इसमें हम मार्जिन दे देंगे। इस मार्क को हमें इस मार्क से मिला देना है। तो ये हमारा मार्जिन वाला मार्क है जो मैं लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। इसके बाद हमें फिटिंग वाला मार्क भी ड्रॉ कर लेना है इसी तरीके से। तो जो भी आपका चेस्ट का साइज है उसमें आपको फिटिंग वाला मार्क ड्रॉ कर लेना है कुछ इस तरीके से। अब इसकी कर लेनी है मैं कटिंग।
स्लीव्स की कटिंग हमारी हो चुकी है। अब हमें फ्रंट आर्म होल के लिए एक मार्क लगाना है। तो हाफ इंच का हम डाउन की तरफ एक मार्क लगाएंगे और उसमें कुछ इस तरीके से गहराई दे देंगे। तो ये हमारे फ्रंट जो स्लीव्स का गहराई होती है वो हो जाएगी। कटिंग करते टाइम इस बात का ध्यान रखें कि आपके जो कटिंग कर रहे हैं वो केवल दो ही फैब्रिक हों। सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लेंगे और एक कट लगा लेंगे हम फिटिंग की तरफ। तो स्लीव्स की भी हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हमें बॉटम की कटिंग करनी है। तो मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड करके कुछ इस तरीके से रख लिया है और इसमें मैंने एक जो ये वाला फैब्रिक है हमारा, ये है बैक का और ये वाला हमारा फ्रंट का है। तो फ्रंट, फ्रंट पार्ट को हमने फाइव इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ है ऊपर से। फैब्रिक की जो हमारी विड्थ है वो है टोटल फोर्टी टू इंच और ये हमारी लेंथ है। तो मैंने फैब्रिक की फुल लेंथ ली हुई है, आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ कम या ज़्यादा कर सकते हैं और जो विड्थ है वो भी मैंने पूरी ली हुई है। अब देखिए ये फाइव इंच जो हमने फ्रंट पार्ट है वो एक्स्ट्रा लिया हुआ है। फाइव इंच का एक्स्ट्रा पार्ट हमने इसलिए ज़्यादा लिया हुआ है क्योंकि जो हमने चोली में फाइव इंच की कटिंग की थी वो यहाँ पर एडजस्ट हो जाएगी। तो यहाँ से हमें फ्रंट पार्ट का फाइव इंच एक्स्ट्रा लेना है। अब हम बैक पार्ट को अलग कर देंगे फ्रंट पार्ट से और फ्रंट पार्ट को हम डबल फोल्ड कर लेंगे सेंटर से। फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लिया है। ये रहा ओपन साइड और ये रहा क्लोज साइड। तो जो ओपन साइड है हमारे फैब्रिक का, हमें वहाँ पर एक फाइव इंच का मार्क ड्रॉ करना है। ये ओपन साइड है, हमें वहाँ से लंबाई में एक पाँच इंच का निशान लगाना है और इस निशान को हमें ऊपर तक मिलाते हुए तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है कुछ इस तरीके से। अब इस लाइन को हमें कर लेना है कट।
तो ये हमारा जो बॉटम का फ्रंट पार्ट है, वो कट हो चुका है और देखने के बाद आपको कुछ इस तरीके से ये दिखाई देगा जब आप ओपन करेंगे इसको। और ये हमारा टॉप का फ्रंट पार्ट है। ये इस तरीके से आएगा जब हम इसको स्टिच करेंगे तो। इसमें हमें छोटी छोटी प्लेटें डाल लेनी है। आप चाहें तो इसमें गैदरिंग भी डाल सकते हैं, बट मैं इसमें प्लेटें डालूँगी। तो चलिए बॉटम के पार्ट में हम प्लेटें डाल लेते हैं। तो हमने प्लेटें डाल ली हैं बॉटम के पार्ट में। अब हमें फ्रंट पार्ट जो टॉप का फ्रंट पार्ट है, उसको कुछ इस तरीके से उल्टा रखते हुए हमें इसके ऊपर भी स्टिच लगा देनी है। तो टॉप पार्ट में हमने फ्रंट पार्ट को स्टिच कर दिया है। अब हमें नेक ड्रॉ का नेक बनाना है इस फ्रंट पार्ट का। उसके लिए हमें जो फैब्रिक है उसके ऊपर वी शेप का नेक ड्रॉ कर लेना है और उसमें फ्यूजिंग पेपर पेस्ट कर देनी है। देखिए इस तरीके से मैंने वी शेप एक फैब्रिक पर ड्रॉ कर लिया था और उसमें फ्यूजिंग पेपर पेस्ट करने के बाद उसके किनार जो है वो फोल्ड कर दिए हैं। अब आपको टॉप पार्ट को उल्टा रखने के बाद जो आपने पेपर फैब्रिक पर जो पेपर पेस्ट किया था उसको सीधा रखना है और इस नेक के नीचे कुछ अच्छी तरह से सेट करते हुए इसको लगा देना है इस तरीके से। और इसके ऊपर एक स्टिच लगा देनी है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इनमें पिन का यूज़ करके पहले इन्हें पिन अप कर लें, उसके बाद आप स्टिच लगाएँ। और अगर आपको ऐसे नेक बनाने में प्रॉब्लम होती है तो आप ज़्यादा पट्टी भी वी शेप में कट करके इसके ऊपर स्टिच कर सकते हैं। फ्यूजिंग पेपर पेस्ट करने से क्या है, गले में फिनिशिंग अच्छी आएगी और आपका गला कहीं से भी झोल नहीं खाएगा। तो इसमें मैं पिन अप, पिन लगा रही हूँ ताकि जो गला है आगे पीछे ना हो। अब हमें इस पे लगा देनी है किनारे से स्टिच। तो देखिए हमने स्टिच लगा दी है और अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कर देंगे कट और बाद में इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे।
इसके बाद हम गले के ऊपर एक सिंगल स्टिच लगा देंगे ताकि ये गला अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए हमने स्टिच लगा दी है उस गले के ऊपर। अब ये जो हमारे पास लेस है, हम इसके ऊपर लेस स्टिच कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो लेस को हमें कर लेना है स्टिच। लेस लेते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि आपकी जो भी लेस लगा रहे हैं वो आराम से आपकी मूव होनी चाहिए। देखिए जो मैं लेस लगा रही हूँ कितने आराम से ये हमारी मूव हो रही है, मुझे टर्न करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है और ये अच्छे से टर्न हो जाती है। तो इसी तरीके से आप पतली लेस लीजिए गले में लगाने के लिए। दूसरी तरफ भी हमें इसी तरीके से लेस लगा लेनी है। अब हमने सिंगल साइड से स्टिच लगाई है, अब हम डबल साइड से, दूसरी साइड से भी हमें इस तरीके से स्टिच लगाकर लेस को फिक्स कर देना है। तो देखिए हमारा जो गला है बनकर पूरी तरीके से तैयार हो चुका है, यानी कि हमारा kurti का फ्रंट पार्ट पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। अब हम बैक पार्ट को रेडी कर लेंगे। तो जो टॉप पार्ट है बैक पार्ट का, उसके ऊपर हमें बॉटम पार्ट को इस तरीके से चुन्नटे डालकर स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने बॉटम पार्ट में प्लेटें डालने के बाद चोली में स्टिच कर दिया है और अब हम बैक पार्ट का जो नेक है वो भी बना लेंगे। उसके लिए मैंने एक तिरछी पट्टी ली है और उसको गले के ऊपर रखते हुए हमें एक सिलाई लगा देनी है इस तरीके से, और इसको हमें डबल फोल्ड करके अंदर की साइड इसके ऊपर भी एक स्टिच लगा देनी है।
इस तरीके से। तो देखिए मैंने गले के ऊपर तिरछी पट्टी अच्छे से स्टिच कर ली है। अब हमारा जो फ्रंट पार्ट है हमें उसको रखने के बाद बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट के शोल्डर भी स्टिच कर देने हैं। दोनों की शोल्डर पे हमें लगा देनी है सिलाई। अब हमें स्लीव्स रेडी कर लेनी है। तो जो हमारी स्लीव्स है उसमें हमें नीचे बॉटम को डबल फोल्ड करके एक स्टिच लगा देनी है और उसके ऊपर हमें ये लेस स्टिच कर देनी है। तो देखिए मैंने दोनों स्लीव्स में नीचे के बॉटम में डबल फोल्ड करने के बाद ये लेस स्टिच कर ली है। अब हमें ये स्लीव्स kurti में अटैच करनी है। तो देखिए मैंने kurti को किस तरीके से रखा हुआ है और उसके ऊपर हमें सेंटर से सेंटर मिलाते हुए जो हमारा kurti का सेंटर है उस सेंटर से हम स्लीव्स का सेंटर मिलाएंगे। और इस बात का ध्यान रखें जो फ्रंट आर्महोल है वो फ्रंट sleeve से मिलने चाहिए। और इसके ऊपर हमें लगा देनी है सिलाई इस तरीके से। दोनों स्लीव्स को आपको इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने स्लीव्स भी स्टिच कर ली है और इसमें फिटिंग भी डाली है यहाँ से साइड से, और हमारी आस्तीन भी अटैच हो चुकी है। अब हमारा kurti का बॉटम रह जाता है। तो बॉटम पे हमें अगर आपका छोटा बड़ा हो रहा है तो उसको आप कटिंग करने के बाद डबल फोल्ड कर दें और अंदर की तरफ फोल्ड करने के बाद एक स्टिच लगा लें। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी kurti बनकर रेडी हो चुकी है। कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।